आज हम बात करते हैं, Elastic Vervation Solids या ठोसों में प्रत्यास्ता रंगे क्या होता है उसके बारे में जब किसी ठोस छड़ पर लगाय जाता है, तो छड़ के आकार में परिवर्तन हो जाता है बल के हटाने पर प्रत्यास्ता या Elasticity गुण के करण छड़ अपनी पूर्व अवस्ता में आने का प्रयतना करती है ठोसों के यही गुण यांत्रिक्रिया या मेकैनिकल एक्षिन के द्वारा ठोसों में तरंग संचरन के लिए उत्तदाई होते हैं यदि छड़ के एक सिरे थोड़े से अक्षिय अवेग या अक्षियल इंपल्स लगाया जाए तो विशेश प्रकार के रीजिन से लंबाई के अनुदिश रगड़े तो इस प्रभाव निश्चित वेग से छड़ में गति करता है यह प्रभाव छड़ में अनुद धैर्य तरंगों के रूप में संचरन करता है और इसका वेग छड़ में प्रत्यास्ता गुणां के यंग्स मोडूलोस अविलासिती एवं घनत्व पर निर्भर करता है तो मान लिजे कि एक अनुद धैर्य तरंग संचरित हो रहा है जैसे कि हमने इस चित्र में तरशाया है तरंग संचरन के कारण चड़ में प्रत्यक परिछेत तल या क्रॉस सेक्शनल प्लेन चड़ के अनुदिश अपनी मध्य मान सित के आगे बीचे कंपन करता है इन्ही कंपनों के उत्पन प्रिभाव में संचरन त्यासता तरंग कहते हैं माना चड़ के एक सिरे एकस इकोटो जीरो से एकस तथा एकस प्रस डेल्टा एकस दूरियों पर दो परिछेत तल करमश ए तथा बी लेते हैं प्लस एकस दिशा में तरंग संचरन के करारंट किसी शण ए तथा बी तलों की विस्थापित स्थित्यों एडैश बी डैश है तो अधा इस लंबाई का जो परिवर्टन है इसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं ए वबी तलों के बीच लंबाई में परिवर्टन ए वबी तलों के मद्धि प्रारम्बिक लंबाई का जो अगर हम भाग लेते हैं तो इसको हम अनुद्धर्य विकृति कहते हैं यानि कि del psi by del x s is equal to del psi by del x is equal to del psi by del x जब del x की सीमा में it tends to 0 del psi by del x is equal to del psi by del x जैसे कि हमने इस equation में दर्शाय है और चुकि छड़ प्रत्यास्त और विकृति अत्याल्प है इसलिए हम यह जो approximation है वो ले सकते हैं अब हम बात करते हैं चड़ का जो यंग पत्यास्ता गुडांक है यानि कि प्रतिवल वा अनुद्धर्य विकृति y is equal to प्रतिवल by s प्रतिवल is equal to y is equal to y del psi by del x दबावल प्रतिवल into अनुप्रस्त कार्ट दबावल is equal to y a del psi by del x is equal to y as तरंग संचरन के कारण विस्थापन साहि कि दूरी x के साथ परिवत्न की दर्जड के भिन-भिन भागों में भिन-भिन होती है इसलिए चड़ के प्रतिवल प्रतिवल का मान भिन-भिन होता है तूसरे शब्दों में दवाबल दूरी X पर निर्बर करता है, A पर दवाबल F A is equal to Y A S A, B पर दवाबल F B is equal to Y A S B, यता X दिशा में कार्यात परिणामी बल F is equal to F B minus F A, Y A S B minus S A, यदि छड की लंबाई के अनुदिश अनुद धर्य विक्रिती S के परिवर्तन की दर, डेल स तलों के मध्यानुद धर्य विक्रिती में परिवर्तन, S B minus S A is equal to del S by del X into del X, plus X दिशा में कार्यात परिणामी बल Y, जो बल होगा, F is equal to Y A del S by del X into delta X, हमिकरन से S का मान रखने पर, हमें मिलता है, Y A del S by del X, del X is equal to F, यानि कि F is equal to Y A del square Si by del X square del X, यदि छड़ के बदात का घनत्व Si rho है, तो ये तथा भी परिशेत तलों में बीच छड़ के, L5 का द्रवेमान A rho del X होगा, अब यदि ए भी तलों के मध्य L5 का त्वरण, del square Si by del T square हो, तो Newton का दिशा में कार्यात परिणामी बल, द्रवेमान into त्वरण, F is equal to A rho del X, del square Si by del T square के बराबर होता है, समिगरंट से, A rho del X is equal to, into del square Si by del T square is equal to, Y A del square Si by del X square del X, यानि कि del square Si by del T square is equal to Y by rho, del square Si by del X square, या समिगरंट छड़ के संचरे तनुत है रहे और तरंग में अवकल समिगरंट है, इसकी तुलना तरंग के व्यापक अवकल समिगरं, del square Si by del T square is equal to, V square del square Si by del X square के साथ करने पर, अनुदर्वे तरंगों का जो वेग है, V is equal to under root Y by rho होता है, धन्यवाद,